दोस्तों, अब ऑनलाइन का ज़माना है। आप घर बैठे online recharge, money transfer, shopping और बहुत कुछ आप ऑनलाइन घर बैठे ही कर सकते हैं। हमें ऑनलाइन की सुविधा के साथ साथ बहुत सारी परेशानियां भी देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि ऑनलाइन फ्रॉड, स्कैम, फिशिंग आदि। चलिए दोस्तों, एक कहानी सुनाता हूँ जो कि एकदम रियल है। मेरा एक फ्रेंड है जो कि रात को मोबाइल चला रहा था। ये करीब दस साढ़े दस बजे रात को अचानक उसके मोबाइल में एक मैसेज आया। जैसे कि नॉर्मल के सभी में आता है मैसेज, उसी तरह उसके मोबाइल के ऊपर भी शो किया। जब उसने आए हुए मैसेज के लिंक पर क्लिक किया तो उसे कुछ इस तरह का ऑप्शन दिखाई दिया। वहाँ पर उसे एक स्केच कार्ड मिला। जब उसने उसे स्केच किया तो उसने देखा चार सौ अंठानवे का कैशबैक। वाओ! उसने जल्दी जल्दी में एक्शन लिया और फिर फिर उसने अपने सारे दोस्तों को शेयर किया। पर उसे क्या पता कि वह तो खुद फ्रॉड का शिकार हो चुका है। और दोस्तों, उस तरह उसके साथ फ्रॉड हो चुका था। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं कि उसके साथ फ्रॉड होने का कारण क्या था और कैसे कैसे हमारे साथ फ्रॉड हो सकता है। तो दोस्तों, पहला कारण कि ऐसे वैसे मैसेज पर विश्वास ना करें जो कि आपको व्हाट्सएप या मैसेज से मिलता है कि आप इस लिंक पर क्लिक करें और आप कैशबैक पा सकते हैं। और दोस्तों, दूसरा जो कि सबसे ज़रूरी है कि उसके टर्म कंडीशन, नियम को ध्यान से पढ़ लें कि वह पैसे मांग रहा है या दे रहा है। आप इसके केस में देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको सेंड मनी का ऑप्शन दिया हुआ था और जब उसने सेंड मनी पर क्लिक किया और अपना upi pin डाला तो जो पैसे थे वो फ्रॉड के पास चले गए। तो दोस्तों, ये ज़रूरी है कि आप केयरफुली उसके टर्म व कंडीशन ज़रूर पढ़ें। और दोस्तों, तीसरी सबसे बड़ी गलती, लालच की वजह से हड़बड़ी करना, जो कि आपको नहीं करना चाहिए। और दोस्तों, सबसे बड़ी गलती, आपको पता है कि जब भी आपको इनाम दिया जाता है तो आपको upi pin नहीं डालना होता, वह आपको अपने ऐप में देखने को मिल जाता है बिना upi pin डाले। और दोस्तों, यह जानकारी आपको बैंक के कर्मचारी समय-समय पर देते रहते हैं, या तो मैसेज के द्वारा या तो ईमेल के द्वारा। दोस्तों, मेरे में चार दिन पहले ही मेल आया था कि जो बैंक है वो आपको कभी भी कोई ऑफ़र देने के लिए या कैशबैक देने के लिए आपको upi pin डालने को नहीं कहता। यह अगर इस प्रकार की डिमांड की जाती है तो मतलब वो फेक कैशबैक ऑफ़र हो सकता है। तो दोस्तों, ऐसे कैशबैक ऑफ़र से सावधान रहें और उनके लालच में न आएँ।
अब दोस्तों आप कहोगे चलो गलती तो हो गई, अब हम क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यह करना है कि जो आप लिंक शेयर कर रहे हैं बेवजह की, आपको इस लिंक को बिन फालतू को शेयर नहीं करना चाहिए, वरना इसके झांसे में कोई और आ सकता है और उसके साथ भी फ्रॉड हो सकता है और वो आपको बुरा भला या ताना भी दे। और दोस्तों दूसरा कि आप फ़ोनपे में रिपोर्ट कर सकते हो। दोस्तों इसके लिए आपको अपने फ़ोनपे में आ जाना है और यहाँ पर आपको क्वेश्चन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। और इसके बाद आपको यहाँ पर account security and reporting fraudulent activity का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको how to do I report activity on PhonePe, इस पर क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पर आपको लिखना है कि आपको किस तरह से आपको वह रिक्वेस्ट मिला। तो दोस्तों आप किसी पर भी क्लिक कर सकते हो। यहाँ पर आपको फ़ोनपे का सपोर्ट मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और इसके बाद उस पर ओटीपी आएगा और वह आपको हेल्प सेंटर पर ले जाएगा, जहाँ पर आपको अपना वीपीए मतलब कि जिससे नंबर से कटौती हुआ है और जिसके में हुआ है उसका ट्रांजैक्शन आईडी लगेगा और इस तरह वह कंप्लेंट दर्ज हो जाएगा। और दोस्तों तीसरा कि आप साइबर सिक्योरिटी में रिपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों साइबर सिक्योरिटी में आप कोई भी तरीके के फिशिंग, स्कैम या फ्रॉड के बारे में आप ऑनलाइन रिपोर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप साइबर सिक्योरिटी के ऑफिशियल पेज में जाकर आप ऑनलाइन रिपोर्ट कर सकते हो। और दोस्तों साथ ही साथ आप पुलिस में भी रिपोर्ट कर सकते हो। और दोस्तों चौथा कि आप अपने बैंक में रिपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों आप अपने बैंक में रिपोर्ट ऑनलाइन व ऑफलाइन दोनों तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों ऑनलाइन से करने के लिए आप बैंक के ऑफिशियल पेज में जा सकते हैं और वहां से ऑनलाइन रिपोर्ट कर सकते हैं। और ऑफलाइन रिपोर्ट करने के लिए आप बैंक जा सकते हैं और वहां से आप बैंक मैनेजर से मिलकर ऑफलाइन रिपोर्ट कर सकते हैं। और दोस्तों पाँचवा कि आप इस तरह के फ्रॉड के बारे में अपने दोस्तों को बताकर आप उन्हें सतर्क कर सकते हैं, जिससे कि वे फ्यूचर में इन फ्रॉड, इस तरह के फ्रॉड से बच सकें। और दोस्तों छठवां कि आप इस फ्रॉड के बारे में आप बैंक को ट्वीट व साइबर सिक्योरिटी को ट्वीट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी, जिससे कि आप फ्रॉड से बच सकते हैं और आप ये ये तरीके अपना सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे कि इस वीडियो की जानकारी सभी को मिल सके और वे सभी सुरक्षित रह सकें।
और वे भी इस फ्रॉड से बच सकें। तो दोस्तों, मिलते हैं जल्द ही एक नए video में एक नई जानकारी, एक नए अपडेट के साथ। तब तक रखिए अपना बहुत सारा ख्याल और अगर कोई सवाल या कोई कमेंट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपने मेरे channel को subscribe नहीं किया तो आप ऐसे जानकारी video पाने के लिए आप मेरे channel को subscribe कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस भी कर सकते हैं। और मुझे अन्य सोशल मीडिया जैसे कि ट्विटर, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।